Hello and welcome to Gulshad academy. मेरा नाम Gulshad Ansari है। लास्ट वीडियो में मैंने इसमें आपको फ्लोर क्रिएट करना बताया था और कमेंट भी आई थी कि आपने जो फ्लोर बनाया है ये आपने डाउन बनाया है, यहाँ पर स्टेप्स नहीं बनाई, ना पर यहाँ पर कोई वॉल क्लोज़ की। तो कोई बात नहीं, आप अभी इसको ऐसे ही रहने दें क्योंकि इसमें जो टूल से मैं आपको यहाँ पर स्टेप बनाना सिखाऊंगा वो टूल आगे बताने वाला हूँ मैं, उस टूल से इसको आगे कंप्लीट करेंगे। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको रूफ़ क्रिएट करना बताऊँगा, आप इसके ऊपर रूफ़ बनाना चाहते हैं तो वो कैसे बनाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो रूफ़ बनाने के लिए हम यहाँ पर रूफ़ देखते हैं। हमारे पास यहाँ पर डिफरेंट टाइप की रूफ्स होती हैं, जैसे roof by footprint, roof by extrusion और रूफ़ बाई फेस। तो रूफ़ आप कहाँ पर बनाएंगे? अगर आपकी बिल्डिंग जो मल्टी स्टोरी है, अगर फॉर एग्जांपल आपकी बिल्डिंग मल्टी स्टोरी है तो वहाँ पर तो आप स्लैब ही बनाएंगे और रूफ़ जहाँ पर बिल्कुल लास्ट में ख़त्म हो रही होगी, फॉर एग्जांपल यहाँ पर तो आपने यही बना देंगे फ्लोर आर्किटेक्चरल, उसके बाद एक और फ्लोर बन जाएगा इसके ऊपर, ठीक है। और सबसे ऊपर जाने के बाद ही रूफ़ बनाएंगे हम। बीच में यहाँ पर अगर बिल्डिंग है इसके ऊपर और बनी हुई तो वहाँ पर हम फ्लोर ही बनाएंगे, ठीक है। तो फॉर एग्जांपल मैं आपको सिखा रहा हूँ, चाहे आप यहाँ बनाएं या इसके ऊपर बनाएं, तरीका यही रहेगा। तो जैसे रूफ़ बनानी है तो मैं यहाँ पर चल जाता हूँ, जैसे फर्स्ट फ्लोर में यहाँ पर आ जाऊँगा मैं ऐसे। तो यहाँ पर अभी आपको दोनों चीज़ें दिख रही हैं, जैसे यहाँ पर आपको इसका प्लान भी दिख रहा है जो हमने ऑटोकैड से इंपोर्ट किया था, और वॉल्स वगैरह भी दिख रही हैं। अगर मैं रूफ़ पर ही बनाऊँ तो यहाँ पर हम, हमें कुछ नहीं दिखेगा। अगर मैं फर्स्ट फ्लोर के ऊपर यहाँ पर कुछ वॉल्स भी बना लूँ, जैसे मैंने वॉल आर्किटेक्चरल पर क्लिक करके और मैंने बेसिक वॉल बना ली यहाँ पर नाइन इंच की, इस तरीके से, इस तरह से मैंने वॉल बना ली। तो और ये वॉल मैंने बनाई कहाँ से कहाँ तक है मैंने देखी नहीं, फर्स्ट फ्लोर से रूफ तक ही बनी है। तो अब जब मैं रूफ फ्लोर पे जाऊँगा तो मुझे यहाँ पर कुछ नहीं दिख रहा। तो जब आपको यहाँ पर कुछ नहीं दिखेगा तो आप रूफ़ बनाएंगे कैसे, क्या बेस रहेगा, कैसे पता चलेगा कहाँ कहाँ वॉल्स हैं, किसके हिसाब से आपको रूफ़ बनानी है। तो उसके लिए हम एक काम करेंगे, हम यहाँ पर देखेंगे जैसे प्रॉपर्टीज़ पैलेट में कुछ भी सिलेक्ट नहीं करना है, यहाँ पर देखेंगे रेंज बेस लेवल और यहाँ पर नन लिखा हुआ है, तो मैं यहाँ पर कर दूंगा नन। फर्स्ट फ्लोर देखना है मुझे, तो यहाँ पर फर्स्ट फ्लोर पे जो वॉल्स बनी हुई होंगी वो दिख जाएंगी मुझे। यहाँ पर फर्स्ट फ्लोर पे जो ऑलरेडी दिख रहा था वो इसीलिए दिख रहा था क्योंकि यहाँ पर ऑलरेडी जो सेटिंग थी टेम्पलेट में वो इस फ्लोर पे यही सेटिंग थी कि यहाँ पर रेंज बेस लेवल जो है ना उसके नीचे वाला रहेगा, उसके नीचे वाला ग्राउंड फ्लोर था। तो इसलिए यहाँ पर मैंने जब फर्स्ट फ्लोर किया तो ये मुझे यहाँ पर ये वाली वॉल्स दिख जाएंगी जो फर्स्ट फ्लोर पर हैं। अब मैं यहाँ पर बनाता हूँ रूफ बाई फुटप्रिंट। तो रूफ बाई फुटप्रिंट में हम फ्लैट रूफ भी बना सकते हैं या फिर फ्लैट रूफ ना बना के हम जो इस तरह स्लोप वाली रूफ होती है वो भी बना सकते हैं, चाहे सिंगल स्लोप हो चाहे ऐसे स्लोप हो, जो भी हो हम वो भी बना सकते हैं इसमें। तो यहाँ पर मैं फ्लैट रूफ अगर बनाना चाहता हूँ तो यहाँ पर आप देखेंगे डिफाइन स्लोप का ऑप्शन होता है इस जगह पर, यहाँ पर।
ये तो इसको अनचेक करना पड़ेगा। इसको मैंने यहाँ पर क्लिक कर दिया, ये अनचेक हो जाएगा। उसके बाद हम यहाँ पर लाइन से ड्रॉ करें, कैसे भी ड्रॉ करें। अब यहाँ पर आपको ये चीज़ें भी देखनी पड़ेंगी। प्रॉपर्टीज़ प्लेट में हमारे पास डिफरेंट टाइप्स की रूफ़ है, जैसे नाइन इंच थिकनेस की रूफ़ है, ट्वेल्व इंच की है, और भी हैं। तो आपको कितने इंच थिकनेस की बनानी है, आप एडिट टाइप में जाकर यहाँ पर प्रॉपर्टीज़ भी अगर देखेंगे इसकी, यहाँ पर प्रीव्यू भी आ जाएगा। और अगर यहाँ पर देखेंगे आप इसका स्ट्रक्चर एडिट कर सकते हैं, जैसे वॉल का फ्लोर का हमने किया है, तो यहाँ पर स्ट्रक्चर में यहाँ पर क्लिक कर देंगे हम एडिट, और यहाँ पर जो भी थिकनेस रखनी है वो रख सकते हैं, और इसके ऊपर जितनी चाहे लेयर्स इंसर्ट कर सकते हैं। सेम मेथड है जो मैं लास्ट वीडियो में ऑलरेडी सिखा चुका हूँ। अगर आपने वो वीडियोज़ नहीं देखी हैं तो वो वीडियोज़ जाकर ज़रूर देख लें मेरे चैनल पर, और अगर चैनल पर न्यू है तो वो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। तो यहाँ पर इसको मैं सिक्स इंच स्लैब बनाना चाहता हूँ, ठीक है, रूफ का सिक्स इंच रखना चाहता हूँ, तो मैंने सिक्स इंच कर लिया। और यहाँ पर क्लिक करके इस बटन पर कोई भी मटेरियल दे सकते हैं, ये भी मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ आपको। तो ओके बटन पर क्लिक कर देंगे हम, और यहाँ पर इसको डुप्लीकेट नाम दे दूंगा, मैं दे दूंगा जेनरिक, नहीं मैं इसको नाम दे सकता दे सकता हूँ यहाँ पर, जैसे roof roof six inch. Okay button पर क्लिक कर देंगे और ओके बटन पर क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पर आप देखेंगे हम इसको कहाँ पर बना रहे हैं, रूफ फ्लोर पर, क्योंकि रूफ फ्लोर पर हमें तो ये पूछ रहा है यहाँ पर कि आपको जिस फ्लोर पर बना, बना रहे हैं उससे ऊपर कितने ऊपर बनानी है या नीचे बनानी है, तो यहाँ पर डाल सकते हैं अगर डालनी है। अगर उसी से टच करके बनानी है तो यहाँ पर ज़ीरो ज़ीरो ही रखेंगे। उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे ये आपके पास ज्योमेट्री बनाने के लिए सारे ऑप्शंस हैं ड्रॉ करने के लिए। तो जो भी बनाना है, जैसे मैंने रेक्टेंगल बनाना है तो जहाँ पर रेक्टेंगल बनाऊंगा वहाँ पर बन जाएगा। अगर आपको यहाँ पर इसको बाहर निकालना है, ऑफसेट करना है, यानी कि मुझे एक फीट ऑफसेट करना है या दो फीट ऑफसेट करना है या तीन फीट, जो भी है वो यहाँ पर डाल देंगे वैल्यू, और यहाँ पर हम क्लिक करेंगे ऐसे, ये बन जाएगी। ये चीज़ मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ कि आप जो भी इस तरह की शेप बनती है वो प्रॉपर होनी चाहिए, खुली ना हो, इंटरसेक्शन ना हो, ओवरलैप ना हो, कुछ भी ना हो, ठीक है। उसके बाद फिनिश पर क्लिक कर देंगे, ये हमारी रूफ बन गई। थ्री डी में भी देखोगे जाके तो इस तरह की हमारी रूफ बन जाएगी। जैसी भी शेप बनाओगे, अगर मैं वापस रूफ में जाता हूँ, इसको सिलेक्ट करता हूँ एडिट फुटप्रिंट, तो जैसी भी शेप बनाओगे वैसी ही शेप का आपका यहाँ पर आ जाएगा। तो लेकिन आपको बस ध्यान यही रखना है कि ये शेप प्रॉपर होनी चाहिए, ऐसे ना हो इंटरसेक्शन, ओवरलैप, यानी या कहीं से ओपनिंग ना हो, इसमें फिनिश कर देंगे तो इसी तरह की रूफ बन जाएगी। अगर हम यहाँ से स्लोप को ऑन रखते हैं, मैंने स्लोप को ऑफ कर दिया था ना, अगर स्लोप रख रखेंगे तो क्या होगा, तो मैं इस वाली रूफ को तो सिलेक्ट करके यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। फिर से चलता हूँ वापस रूफ बाय फुटप्रिंट और यहाँ से सब चीज़ों को सिलेक्ट कर लेंगे और डिफाइन स्लोप को चेक करा देंगे। और यहाँ पर मैं रेक्टेंगल से ही और दो फीट का या तीन फीट का ऑफसेट रख के और यहाँ पर बना देता हूँ। तो आप यहाँ पर अगर देखेंगे हमारे पास में जब मैंने लाइन बनाई है, रेक्टेंगल बनाया, यहाँ पर ये बना हुआ आ गया, पहले नहीं आ रहा था। इसका मतलब ये है कि जो हमारी ये चार लाइंस बनी हैं उन सब में ही स्लोप है। अगर मुझे इन दो में नहीं लेना तो इन दोनों को या एक में नहीं लेना, उनको ही सिलेक्ट करके ये डिफाइन स्लोप जो है इसको मैं यहाँ से अनचेक कर दूंगा।
अब इन दो में रह गया, फिनिश कर देंगे तो देखिए क्या होगा, हमारी रूफ जो है ना इस डायरेक्शन में स्लोप वाली बन जाएगी। और कितना स्लोप लेना है आप इसको सिलेक्ट करके चाहते हो, ये मैनुअली यहाँ से जो ये बना हुआ आ रहा है इसके ऊपर जो, जो ड्रैग पॉइंट से बने हुए आ रहे हैं, या इससे ही क्लिक करके ऊपर नीचे कर सकते हैं। यहाँ पर स्लोप भी डाल सकते हैं अपने हिसाब से जितना आप लेना चाहते हैं। ये 9 इंच है एक फिट पे, तो आप अपने हिसाब से इसको ऐसे भी मेंटेन कर सकते हैं जितना भी करना चाहते हैं। या फिर मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ वापस, मैंने इसको सिलेक्ट किया, एडिट फुटप्रिंट पर क्लिक किया, इन दोनों लाइन से तो मैंने स्लोप को हटा दिया और इन दोनों लाइन में मैंने स्लोप डाल दिया। अब फिनिश करेंगे तो कैसा देखने को मिलेगा, ये ऐसा देखने को मिल जाएगा। ठीक है, अगर मैंने इसको सिलेक्ट किया, फुटप्रिंट को एडिट कर लिया और सिर्फ एक में ही रख लिया, सिर्फ एक में रख लिया, इन तीनों में नहीं रखा, और इसको मैंने यहाँ पर क्लिक कर दिया फिनिश एडिट मोड, तो क्या होगा इसमें हमारी रूफ इस तरह की बन जाएगी, एक तरफ जाएगी। और अगर एक में नहीं रखा एडिट फुटप्रिंट करके, एक में नहीं रखा, बाकी सब में स्लोप रख दिया, तो क्या होगा, इस पर क्लिक कर देंगे तो हमारी रूफ किस तरह की बनेगी, इस तरह की बन जाएगी। तो ये चीज़ आपके ऊपर डिपेंड करेगी कि आप किस तरह की रूफ़ बनाना चाहते हैं, स्लोप वाली रूफ़ बनाना चाहते हैं या फ्लैट वाली रूफ़ बनाना चाहते हैं, और कितना इसमें स्लोप चाहिए आपको अपने हिसाब से बना सकते हैं, और कैसी भी शेप चाहिए वो भी अपने हिसाब से बना सकते हैं। अब आप ये सोचेंगे कि यहाँ पर रूफ़ तो बना दी लेकिन ये वॉल तो नीचे तक रह गई, अगर वॉल ऐसी ड्रैग करके ऊपर ले जाएंगे तो ऐसे हो जाएगी। तो इसके लिए हमारे पास एक सॉल्यूशन होता है। इस सॉल्यूशन से क्या करेंगे, जैसे इसको मैंने वॉल को सिलेक्ट किया, सिंगल वॉल को सिलेक्ट किया, मल्टीपल को भी कर सकते हैं। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर ऊपर ऑप्शन होता है अटैच टॉप बेस, यानी कि हमें अटैच करना है वॉल का किसी भी चीज़ से, या तो टॉप वॉल को अटैच करना है बेस। मैंने टॉप पर क्लिक किया तो यहाँ पर दोनों ऑप्शन होते हैं, टॉप अटैच करना है या बेस। तो मुझे टॉप अटैच करना है किससे, इससे। तो देखिए बिल्कुल इससे अटैच हो जाएगी। और इसी तरह से इनको भी कर सकते हैं हम। मैंने इन वाली वॉल्स को भी सिलेक्ट कर लिया, ठीक है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर इस पर क्लिक किया, अटैच टॉप बेस, और टॉप अटैच करना है किससे, इस रूफ से। तो देखिए ये बन जाएगा ऐसे। तो किसी भी तरह की अगर आप रूफ बनाना चाहते हैं, चाहे वो फ्लैट हो या स्लोप वाली हो, किसी भी तरह की हो, वो ऐसे ही बन जाएगी। और दूसरी बात यह है, मैं इसको रूफ को सिलेक्ट करके डिलीट कर देता हूँ अभी। अभी देखिए जैसे मैंने फ्लोर बनाया था लास्ट वीडियो में, अब मैं फ्लोर ये यहाँ से ऊपर भी लेके आना चाहता हूँ, सेम फ्लोर ऊपर वाले फ्लोर पर भी बनाना है। तो मैंने फ्लोर को सिलेक्ट किया और यहाँ से कॉपी कर लिया। अगर आपकी मल्टी स्टोरी बिल्डिंग है और फ्लोर सेम है, सही सभी फ्लोर के ऊपर सेम है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, सिलेक्ट करके यहाँ से कॉपी कर लेंगे, क्लिप बोर्ड में कॉपी हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर पेस्ट पर क्लिक करेंगे, अलाइन सिलेक्टेड लेवल्स, तो जितने भी लेवल्स पर आपको ये फ्लोर चाहिए यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। जैसे ग्राउंड फ्लोर पे तो है ऑलरेडी, मैं फर्स्ट फ्लोर पे भी लेना चाहता हूँ, ओके बटन पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर फर्स्ट फ्लोर पे भी है, इसी तरह का स्लैब आ जाएगा। लेकिन हमारी जो वॉल्स हैं वो क्रॉस हो रही हैं स्लैब के अंदर से। या तो आप वॉल को स्लैब से नीचे रखना चाहते हैं तो आप वॉल को यहाँ पर इसमें जो टॉप ऑफसेट है इसको कम कर देंगे, जैसे माइनस सिक्स इंच कर देंगे तो ये नीचे आ जाएगा। फाइव इंच का है, सिक्स इंच का जितना भी है उतना नीचे आ जाएगा। या फिर आप इन सारी वॉल्स को सिलेक्ट कर लें, किसी भी तरीके से सिलेक्ट कर सकते हैं, बहुत सारे तरीके हैं सिलेक्ट करने के। सिलेक्ट हो गई सारी वॉल्स। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से अटैच टॉप बेस पर क्लिक करेंगे, टॉप, और किससे अटैच करना है, इस स्लैब से, ये वाले फ्लोर से, इस पर क्लिक कर देंगे तो सारी वॉल्स जो है इस फ्लोर के साथ में अटैच हो जाएंगी। अगर मैं फ्लोर को सिलेक्ट करके डाउन भी कर देता हूँ, जैसे माइनस के तीन फीट डाउन कर दिया, तो वॉल अटैच है उसके साथ में, उस नीचे चली जाएंगी, ये उसके साथ साथ रहेंगी। ये जहाँ पर भी ये फ्लोर जाएगा वहीं पर हमारी वॉल जाएंगी, चाहे प्लस में ले लो वैल्यू, चाहे माइनस में ले लो, वो इसके साथ साथ ही चलेंगी। तो यहाँ से मैं इसको ज़ीरो कर देता हूँ तो ये ऐसे आ जाएगी, ठीक है। तो मल्टीपल मतलब आप इसमें जो मल्टीपल बिल्डिंग होती है, मल्टी स्टोरी बिल्डिंग होती है, उसमें अगर फ्लोर बनाना चाहते हैं वो ऐसे बना सकते हैं। नहीं तो अगर ऊपर जाने के बाद कुछ चेंजेस इसमें होने हैं तो इसको सिलेक्ट करके एडिट बाउंड्री पर क्लिक करें और उसी लेवल पर जाएं, और जहाँ तक आपको नहीं चाहिए वो इसमें खुला हुआ वहाँ तो जैसे मुझे इतना रखना है, फॉर एग्जांपल नीचे से स्टेयर आएगी यहाँ तक ख़त्म हो जाएगी, तो यहाँ से ऊपर जाने का भी रास्ता रहेगा। तो इसमें यहाँ पर फॉर एग्जांपल यहाँ से यहाँ तक ऐसे रखना है मुझे, ऐसे कर लेंगे और ट्रिम कर लेंगे इसको, ऐसे कर लेंगे, ठीक है। अब यहाँ से दूसरी मंजिल का ऊपर जाने वाला का अगर आपको यहाँ से स्टेयर शुरू करनी है तो वो यहाँ से स्टेयर शुरू हो जाएगी और यहाँ तक ख़त्म हो जाएगी, ठीक है। फिनिश कर देंगे। तो अटैच टॉप वही कह रहा है कि यहाँ पर इसको दे रहा है कि आपको अटैच करना है या नहीं करना, नीचे वाली वॉल्स को अटैच करना है तो अटैच पर क्लिक कर देंगे, नहीं करना होता डोंट अटैच। अब अगर आप थ्री डी व्यू में देखेंगे तो इस तरह की हमारी ये दिख जाएगी यहाँ पर पूरा। अब यहाँ से दूसरी स्टेयर बन जाएगी ऊपर, आगे आगे की वीडियोस में आपको स्टेयर बनाना भी सिखाऊंगा, तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें आने वाली वीडियोज़ के लिए। तो यहाँ तक ये हमने कर लिया है और मैंने इसमें रूफ़ बनानी आपको बताई दी है, एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ। रूफ़ फ्लोर पर जाकर यहाँ पर क्लिक करेंगे रूफ बाई फुटप्रिंट, और यहाँ से कोई भी प्रॉपर्टीज़ में से जो भी आपको बनानी है, कस्टम भी बनानी है तो एडिट करके उसको स्ट्रक्चर में से एडिट कर लेंगे, और कहाँ पर बनानी है वहाँ से ले लेंगे। और यहाँ पर बाउंड्री लाइन स्लोप लेना है या नहीं लेना है, और यहाँ से इसकी बाउंड्री लाइन क्रिएट कर देंगे। जैसे मैंने ऐसे बना लिया है, ये बन गया हमारा। अगर बाहर निकालना होता कुछ भी थोड़ा बहुत उस साइड से नहीं निकालना है, सिर्फ इस साइड से बाहर निकालना है तो इस साइड से बाहर निकाल लेंगे जितना भी निकालना है। और सभी में से अगर स्लोप नहीं चाहिए तो सारों को सिलेक्ट करके यहाँ से डिफाइन स्लोप कर देंगे। और यहाँ पर अगर आपको ओपनिंग चाहिए इस जगह पर तो वही आपको शेप बनानी पड़ेगी इसी तरह की, इसी तरह की फिर रूफ बन जाएगी वो। मैं ऐसे ही बना रहा हूँ, आप पूरा प्रॉपर तरीके से बनाएंगे बिल्कुल एक्यूरेट। और इनमें से स्लोप को हटा देंगे हम, क्योंकि जब हम फ्लैट रूफ बना रहे हैं तो हमें स्लोप का कहीं भी कुछ नहीं रखना।
और यहाँ पर क्लिक कर देंगे फिनिश। तो अगर अभी आप देखेंगे तो हमारी रूफ बन जाएगी और यहाँ पर इस तरह की ओपनिंग है ऊपर स्टेयर से आने के लिए। ये जितनी भी बंद रखनी है उतनी रख सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करेगा। तो देखिए इस तरीके से आप कोई भी रूफ बना सकते हैं, चाहे स्लोप वाली हो चाहे फ्लैट वाली हो। तो आपको वीडियो उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा ये वाला टॉपिक। आप इसकी प्रैक्टिस करें अच्छे से और कुछ भी प्रॉब्लम्स आती हैं तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं और आने वाली वीडियोज़ के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। वीडियो कैसी लगी लाइक करें, अगर अच्छी लगी तो अपने फ्रेंड्स के साथ में भी शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ में। Thank you.